फरमाईसी गीत बजाने को लेकर हुई मार पीट जिसमें आधा दर्जन लोग घायल हो गया है जिसमें आधा दरजन लोग घायल हो गए है पुरी घटने ये बताया जारे कमसरा गाउं में बरात आया हुगा था उसी बरात में फरमाई से गीत बजाने को लेकर जमकर माठ पीठ हो गई जिसमें आधा दरजन लोग घायल हो गए घायल होने के बाद सनी लोगों दरा सभी को दरावदा समदाइक सेस्मिक के अंदर में भरतिक रहा गया है जा इलाद चल रहा है पुरी घटना सनी बार की रात की बिताए जरे जिसमें कमसरा गाउं के आधाध रजल लोग घायल है घायल जिनकी हुई उनकी नाव रोनोक कुमार अनिल कुमार अनूप कुमार अंकित कुमार परचन्ड सिंग रितियस सिंग तथा उपेंदर कुमार सिंग जो की गम्रूप से घायल है इस घटना के बाद दराओंदा थाना परभारी परवीन को बाद परभा कर घटना सतर परहुच कर मामली की जात परतल में जुट गए हैं बताते हैं कि पुरी घटना ये घटी कि गाव में बनाता है हो था जिसमें दो पक्ष बैट कर अरकेश्टा देख रहे थे उसी अरकेश्टा में एक पक्ष के द्वारा किसी गीत को बजाने को लेकर कहा गया जब गणा नहीं बजए इसके बाद भी बाद होना सुरू हो गया जिसमें जमकर दोनों पक्ष से कूर्शी और लाठी डंडा चलने लगा जिसमें आधादर जनलों का मिरुप से घायल हुए मामले की जाज परतल किया जिसमें एक पक्ष ने अवेदन देश में साब तर पर मताया गया है कि असलील गाने को लेकर बाद में मारपीट हुआ जिसमें आधादर जनलों का मिरुप से घायल हुए है लगतार देखा जारा जिस तरह बिहार की बात किजिए तो बिहार में ज उसी में फिर जिस तरह असलील गाने को लेकर हमेसा मारपीट हो जाए उस पर उच्तम करवाई करने चाहिए जो भी सिंगर अगर असलील गाना का रहा है और गाने में जाती गद कर रहा है कभी राजपूत कभी भुमियार कभी यादो कभी चमार कभी कुछ बात को लेकर कभ कभी चमारी महला होता है कर दो हम्हेसा विबादी जा रहा है इस पर चाहिए कि उस्तम करवाई करें जो भी किसे गerson गाना का रहा है उसके